हेलो स्टूडेंट, आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस video में हम लोग वास्तविक संख्याएं जो कि प्रश्नावली 1.2 का क्वेश्चन नंबर 1 का पूरा क्वेश्चन हल करने वाले हैं इस video में। तो चलिए हम लोग इस video में वो जो है पहला क्वेश्चन जो दिया है इसको एक बार पढ़ लेते हैं कि ये क्या बोल रहा है और उसके बाद हम लोग इसका सॉल्यूशन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे ये बोल रहा है निम्नलिखित, क्या बोल रहा है, निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए, जो कि हम लोग को इसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त करना है। तो पहला क्वेश्चन है 140, इसको हम लोग अभाज्य गुणनखंड में कैसे व्यक्त करते हैं इसका हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे 140 हम लोग क्वेश्चन को लिख दिए हैं, तो चलिए इसका हम लोग 140 को बनाते हैं। तो अभाज्य गुणनखंड का मतलब समझ जाइए कि एलसीएम निकालना है, ठीक है। तो ये 140 है, तो इसी का हम लोग यहाँ पे सॉल्यूशन करेंगे। तो 140 को हम लोग अंदर ले लेंगे और ऐसे अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे, ठीक है। तो 2 से ये कटता है कितने बार में, सात दूना चौदह यानी सत्तर, फिर हो गया यानी आधा, फिर 2 से करेंगे तो कितना होगा, पैंतीस दूना सत्तर। फिर उसके बाद अगर हम काटेंगे तो 5 से ही कटेगा, तो पाँच साते पैंतीस। अब इसी को हम लोग गुणनखंड में व्यक्त किए हैं, तो इसी को गुणनखंड में लिखेंगे। जैसे कि ये 2 है तो यहाँ 2, और फिर इसके बाद क्या है यहाँ पे फिर है आपका कितना 2, तो 2, और फिर यहाँ पे 5 तो 5, ठीक है। और नीचे क्या है 7 तो 7, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है कि इसको कहाँ लिखेंगे तो पहले, क्योंकि इसी का हम लोग गुणनखंड किए हैं तो इतना इतना आया है, ठीक है। तो इसलिए इसको 140 को पहले लिखेंगे और उसके बाद दो गुणे दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात है, ठीक है। अब इसमें बस इतना ही देखना है कि एक जैसी संख्या कितने बार आई है। तो यहाँ पे एक जैसे संख्या 2 गो आया है, जो कि यहाँ पे 2 है, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि ये कितने दो कितने बार है तो 2 बार, तो ऊपर पावर में 2 लिख देंगे, गुणा है तो गुणा, और फिर 5 कितना बार है एक बार तो 5 रहेगा, और 7 एक बार तो 7 रहेगा। बस यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेकेंड नंबर क्वेश्चन आपको है, सेकेंड नंबर क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेगा जो कि 156 है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का हम लोग सॉल्यूशन करेंगे 156 का। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 156 यहाँ क्वेश्चन नंबर 2 हम लोग लिख लेते हैं और 156 का हम लोग गुणनखंड निकालेंगे डायरेक्ट, इसका हल कर रहे हैं, ठीक है। डायरेक्ट ऐसे करना है, ठीक है। अब जो है 156 का हम लोग करेंगे 2 से, तो कितना हो जाएगा आपका 78, कितना बार में कट जाएगा, अठहत्तर बार में। और फिर दो से करेंगे तो आपका कट जाएगा उनचालीस बार में। अब फिर जो है ये कटेगा आपका तीन से, तो तीन एकम तीन, तीन तीन का नौ, तेरह तिया उनतालीस। और तेरह यहीं पर रहने देंगे क्योंकि तेरह अब इसके बाद तेरह से ही कटेगा या एक से कटेगा, तो इसको इतना ही पे हम लोग रहने देंगे। और फिर इसको हम लोग गुणनखंड में लिखेंगे, तो एक सौ छप्पन पहले लिख लेंगे और उसके बाद जो गुणनखंड हुआ है उसको लिखेंगे। दो गुणे, फिर क्या हुआ है ये दो, तो फिर दो, और ये तीन, तीन, और ये तेरह, तो तेरह। अब इसको हम लोग इसमें कौन सा ऐसा अंक है जो दो बार तीन बार जैसे जितना बार आया है, तो दो है कि जो है दो कितना बार है, दो बार, तो पावर दो लिख देंगे, गुणा तो गुणे, और फिर थ्री है एक बार तो थ्री, और तेरह है एक बार तो तेरह। यही आपका आंसर हो गया। इस तरह से हम लोग को गुणनखंड में दिखाना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थ्री नंबर, तो थ्री नंबर क्वेश्चन को हम लोग एक बार बना लेते हैं। तो थ्री नंबर का हम लोग हल करेंगे। थ्री नंबर यहाँ पे डायरेक्ट हल लिख देते हैं, ठीक है। अब थ्री नंबर में है आपका अड़तीस पच्चीस, कितना है अड़तीस पच्चीस। अब अड़तीस पच्चीस का हम लोग गुणनखंड करेंगे, तो अड़तीस पच्चीस का यहाँ पे गुणनखंड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ भी हल लिख लीजिएगा, सब लोग हल लिखना जरूरी है, अच्छा लगता है और इससे पता भी चलता है कि यहाँ से आपका क्वेश्चन शुरू हो गया है जिसको आपने सोल्व किया है, तो हल हो गया। अब यहाँ पे हम लोग इसको दो से काटेंगे तो नहीं कटेगा, तो तीन से विभाज्यता के नियम आप लोग को याद होगा, पाँच दो सात और सात दूना चौदह एक पंद्रह, पंद्रह तीन अठारह, यानी तीन से ये कट जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग काटेंगे तो तीन एकम तीन और तीन दूना छः और सात पाँच पैंतीस, सात तीन का इक्कीस, तो सात और फिर तीन पाँच पंद्रह, यानी बारह सौ पचहत्तर बार में कट जाएगा। फिर ये तीन से कटेगा तो तीन से काटेंगे तो कितना, चार तिहाई बारह और फिर तीन दूना छः और पाँच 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 तिहाई पंद्रह। फिर इसको काटेंगे हम लोग, ये कटेगा अब आपका पाँच से, तो पाँच से काटेंगे तो आपका पचासी बार में ये कट जाएगा। और फिर उसके बाद पचासी यानी सत्रह से काटेंगे तो सत्रह, ये सॉरी पाँच से काटेंगे तो सत्रह पाँचे पचासी, तो सत्रह बार में कट जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग वो इसको गुणनखंड लिख लेंगे, तो अड़तीस पच्चीस बराबर क्या लिखेंगे, जो जो गुणनखंड आया है तीन आया है तो तीन लिखेंगे, फिर तीन है तो तीन, और फिर पाँच है तो पाँच, और फिर पाँच है तो पाँच, और फिर एक क्या है सत्रह तो सत्रह।
अब इसमें देखेंगे कौन कितने बार आया है, तो तीन, तीन दो बार आया है तो तीन के पावर दो देंगे, फिर गुणा में गुणा, और पाँच भी दो बार है तो पाँच के पावर दो देंगे, और फिर गुणा में कितना है सत्रह। तो इस तरह से आपका जो है आंसर हो गया। जैसे यहाँ पे देखने को मिलेगा क्या है, तीन दो बार है तो दो, तीन के पावर दो दे दिए हैं, और फिर पाँच कितने बार है, दो बार है तो पाँच के पावर दो दे दिए हैं, और सत्रह है तो सत्रह, और ये ही आपका आंसर हो गया है। फिर जो है यहाँ पे हम लोग सॉल्यूशन करेंगे। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो ये दिया है फाइव यानी फोर, फोर का हम लोग सॉल्यूशन करेंगे, जो कि लिखा है पाँच हज़ार पाँच। तो यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर लिख लेते हैं और इसका हल करते हैं। तो चलिए हल करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, पाँच हज़ार पाँच। अब इसका हम लोग गुणनखंड निकालेंगे, ठीक है। तो इसका गुणनखंड निकाल लेते हैं। ये पाँच से कटेगा तो पाँच एकम पाँच, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो और पाँच एकम पाँच, इतना बार में ये जो है आपका कट गया। और फिर उसके बाद हम लोग इसे तीन से सॉरी इसे सात से काटेंगे तो कट जाएगा, ठीक है। तो सात से काटेंगे जब इसको तो हम लोग का एक सौ तैंतालीस बार में ये कट जाएगा। और फिर उसके बाद एक सौ तैंतालीस को ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह तीन तैंतालीस यानी तेरह बार में ये कट जाएगा। अब जो है तेरह नहीं कटता है कोई से, केवल सौ से कटता है और एक से कटता है, तो इसलिए तेरह का तेरह रहने देंगे। और फिर इसके बाद गुणनखंड लिखेंगे इसका। तो कितना का हम लोग गुणनखंड किए हैं, पाँच हज़ार पाँच का गुणनखंड किए हैं, तो आया है हमारा पाँच, और फिर उसके बाद आया है सात, और फिर उसके बाद आया है ग्यारह, और फिर उसके बाद आया है तेरह, ठीक है। अब इसमें कोई एक सामान्य जैसा नहीं है तो इसलिए यहीं पर हम लोग का आंसर लिख देना है, ठीक है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है यहाँ पे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव चौहत्तर उनतीस दिया है, यानी सात हज़ार चार सौ उनतीस। तो इसको हम लोग लिख लेते हैं और बनाते हैं सात हज़ार चार सौ उनतीस, सात हज़ार, इसको हल डायरेक्ट करते हैं क्योंकि क्वेश्चन हम लोग देख लिए हैं, सात हज़ार चार सौ उनतीस, ठीक है। इसी का हम लोग को सलूशन करना है। तो चलिए इसका भी सलूशन हम लोग कर लेते हैं। अब इसका गुणनखंड निकालेंगे, तो इसका गुणनखंड निकालेंगे तो सत्रह से डायरेक्ट निकालेंगे, कितना से, सत्रह से, ठीक है। थोड़ा क्वेश्चन ये जो है सत्रह से, अब यहाँ सत्रह से निकालेंगे तो यह आपका चार सौ सैंतीस बार में कट जाएगा, चार सौ सैंतीस बार में ये कट गया। और फिर इसको जो है उन्नीस से काटेंगे तो ये कट जाएगा, उन्नीस से काटेंगे तो तेईस बार में जो है कट जाएगा। अब जो है तेईस किसी से नहीं कटता है, स्वयं से कटता है और एक से, तो इसे नहीं काटेंगे, डायरेक्ट यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कितना है चौहत्तर उनतीस, तो यहाँ लिख देंगे चौहत्तर उनतीस बराबर गुणनखंड कितना है सत्रह और फिर गुणा में कितना है उन्नीस और फिर गुणा में कितना है तेईस। तो इस तरह से हम लोग यहाँ आंसर लिख देंगे। क्यों? क्योंकि इसमें कोई एक सामान्य जैसा नहीं है, तो यहीं पर हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपका जो है 1.1 का क्वेश्चन नंबर वन का पूरा पांचों क्वेश्चन सोल्व हो चुका है। यदि आपका ये वीडियो पसंद आया है, आपको समझ में आया है, तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। चैनल को ज़रूर जो है सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।